अलो ट्रेडर्स गूड यूणिंग आप सभी का स्वागत हुए एक मिस्ता ट्रेडिंग में हम लोग कल के लिए जानेंगे बेस्ट एंड सेप कॉल जो आपके लिए बाय और सेल पर यूज करेंगे 20 एक्टूबर 2020 के लिए जो मेरे चैनल पर नए है प्लीज सस्क्राइब करन चलिए लेट्स बिगेन गाइस देखिए जो उन लोगोंने मेरा सेर संडे को वीडियो देखके बाय किया था डीलेफ आज उसमें अच्छी खासी मुवमेंट आई है देखिए 164.20 पर ओपन हुआ था 167.85 का हाई गया तो अच्छी खासी मुवमेंट हुई थी डीलेफ में चलिए आज फिर से कल के लिए सेर जान लेते हैं तो देखिए मेरा जो पहला सेर है वो हिंदूस्तान यूनिलिवर है क्योंकि कल इस पे अपकमिंग हेरिंग भी आने वाली है तो ये बहुत अच्छा मुव या मुवमेंट आने की संभावना है इसमें ठीक है तो बीलियन के अबब है ठीक है डिविदेंट 1.16 परसेंट प्रवाइड कर रहा है पी जो है वो 69.45 परसेंट है तो आएए जान लेते हैं इसकी फाइनेंसियल के कंडिशन देखिए वैल्यूएशन में मार्केट कैप्टलाइजेशन जो है वो 5053 बीलियन के लगबग है ठीक है आएक इसकी फाइल देख लेते हैं तो देखिए सेक्टर जो है कंडिमर नॉन ड्यूरेबल और इंड़ेश्ट्री जो है वो हाउसल्ड प्रशनल केर सर्विसेश प्रवाइड करते हैं जो अर्प्रशनल केर और यूज़ आते हैं जैसे इसकी जो ब्रैंड इंक्लूड करता सब कुछ लगबग इसी से बिलॉंग करता है जितने प्रोड़क्ट हम यूज करते हैं तो वाटर प्यूरिफायर से यह वन परसेंट आती है इसकी फूड एंड रिफ्रेस्मेंट जैसे कोहिनूर हो गया ठीक है इन सब से इसका नाइटीन परसेंट का प्रॉफिट होता है और होम कि जिसे विम हो गया वील हो गया सर्फ अकसल हो गया उससे 34% और 46% इसके प्रस्टनल केर से आता है प्रस्टनल केर इंडिया partnership कर रहा है हिंदुस्तान Unilever के साथ ताकि वो digital payment offer कर सके retailers को ठीक है दोस्तों तो इसके वज़े से क्या होगा कि आप लोगों को 50,000 रुपीज तक के आप billing कर सकते हैं इसको use करते हुए ठीक है देखे इसकी चार्ट देख लेते हैं एक बार देखे चार्ट में तो इ ठीक है काफी ज्यादा consume होने वाला market से बिलॉंग करता है यह से ठीक है तो देखे इस पर टेक्निकली भी जो है वो strong buy की काल है आईए next year के बारे में जान लेते हैं तो next year जो है वो हिंद जिंक है हिंदुस्तान जिंक है ठीक है जिसका अभी current price 220 रुपे के लगभग है ठीक ह market capital 895 billion की है ठीक है पी जो है वो 14 है आज भी देखिए अच्छा खासा मूब दिखा है इसने चार परसंट से उपर गया यह से ठीक है तो इसकी market अच्छी चल रही है भी ठीक है जैसे देखिए इसकी market finance में हम लोग देख लेते हैं market capitalization जो है वो 895 billion की है ठीक है इसका price history में देखिए 52 वीक जो हाई है वो 258 का है तो इस तरीके से तो इसमें अभी भी movement आ सकती है अच्छी खासी आप लोग अगर buy करके चलते हैं तब भी आपको इसमें 40 से 50 रुपीज तक का मुनाफ़ा हो सकता है और 52 वीक लो जो है वो 116 रुपे का है तो इस share को उपर भी ध्यान रखे गया इसकी profile देख लेते हिंदुस्तान जिंग लिमिटेड जो है वो इंगेज करता है exploration करता है मिनरल्स को ठीक है उसको भी प्रोटक्शन करता है जैसे जिंग हो गया लीड हो गया और सिल्वर यह सब विंड एनरजी सेग्मेंट में भी काम करते हैं यह कंपनी ठीक है एक अपना नया setup setup melter जो है वो गुजराती श्टेट में भी फिट करने वाले हैं तो उसके वज़े से काफी अच्छी movement आएगी share में ठीक है देखे इस पर अगर आप चार्ट देख लेते हैं तो चार्ट के इसाब से इसमें अच्छी move आने की संभावना है अगर आप इसको long term के लिए और buy करके चलते हैं तो आपको अच्छा move मिल सकता है एक best जगह पर buy करने पर technically call जो है वो भी buy किया रही है ठीक है तो आईए next share के बारे में जान लेते हैं next share जो है मेरा वो हिंडाल को इंडिया limited है ठीक है देखे इसका current price चल रहा है 182.70 पैसे ठीक है तीनों के जो मैंने आज बताएं आप लोगों को वो सभी एस से सुरू होते हैं हिंडाल को जिंक हिंदुस्तान इनुलिवर ठीक है तो कंफ्यूज मत होईएगा इसको अपने मार्केट में जरूर एड करिएगा कल के लिए 182 रुपे पे चल रहा है इसका price देखे 1.61% की moment दिखा है upcoming एरिंग जो है 11 नवंबर को ESP जो है 8.95 है 404 बिलियन की मार्केट कैपिटल है जो प्रवाइड कर रहे हैं वह 0.56 परसंट है पी जो है 20 परसंट है ठीक है और फाइनसियल कंडिशन जो है देखिए वैलिएशन 4.4 404 बिलियन की है मार्केट कैपिटल ठीक है 52 वी खाई जो है वह 221 है 52 वीक लो जो है 84 है अभी भी बाई का मौका है आप करते हैं तो इसमें आपको मुनाफ़ा जरूर होगा ठीक है प्रोफाइल देख लेते हैं सेक्ट और यह वायर भी प्रोड्यूस करती है कंपनी ठीक है अधित्या बिरला गृत से बिलॉंग करती है कंपनी देखिए यह कंपनी दिसंबर 15 1985 में फाउंड की गई थी हेड़कॉर्टर मुंबई इंडिया में है इसकी जो निउस निकल के आया थी कि हिंडाल को इंड़स्ट्र तो इसकी वाज़े से यह अच्छी ख़बर थी इस चार्ट के लिए और इसका अगर चार्ट देख लेते हैं तो इसमें भी काफी अच्छा मुमेंट दिख रहा है अगर आप इसको भाई करते हैं तो आपको अच्छा खासा प्रॉफित होगा ठीक है टेक्निकली भी जो है तो कल आप इन सेरों पर ध्यान रखिएगा आपको अच्छी मुमेंट मिल सकती है थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो अगर आपका कोई सुझाओ तो कमेंट में जरूर में सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो